नमस्कार, स्वागत है आपका हेडलाइंस इंडिया पर। मैं हूं नवीन चौहान। उपचुनाव में क्या कुछ हो रहा है, उत्तर प्रदेश की तीन सीटों की बात करेंगे, गंगोह की बात करेंगे, गिलास की बात करेंगे और रामपुर विधानसभा की बात करेंगे कि आखिरकार वहां पर कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है। सबसे पहले बात करते हैं गंगोह विधानसभा की। गंगोह विधानसभा में सार्थक क्या तस्वीर उभर कर नजर आ रही है, अभी कौन पहले नंबर पर है, कौन दूसरे पर और कौन तीसरे पर नजर आ रहा है?
अगर जो बात की जाए गंगोह की तो वहां पर आपको बता दें नौमान मसूद अभी ऊपर चल रहे हैं, दूसरे नंबर पर अब की बार किरतपाल हैं और तीसरे नंबर पर इंद्रसेन हैं। अगर जो बात करें वोटों की तो अभी यानी कि अभी वोटों की अगर जो हम गिनती की बात करें तो गिनती अभी वहां पर चल रही है, गिनती तेजी से आगे बढ़ रही है। अभी वहां पर नुमान मसूद आगे हैं, 2000 वोटों की उन्होंने लीड बना रखी है। वहीं किरतपाल अभी दूसरे नंबर
चल रहे हैं, यानी कि उलटफेर नजर आ गया है। जो इंद्रसेन पहले राउंड में ऊपर गए थे वो अब तीसरे नंबर पर है, नोमान मसूद पहले नंबर पर और दूसरे नंबर पर कीरतपाल हैं। आपको बता दें कि पूरी तरीके से इस वक्त नजर आ रही है तस्वीर कि बदल रहा है आंकड़ा। कीरत सिंह की बात आपने देख ली, क्या कुछ हो रहा है इस, इस बार इगलास की बात करते हैं, क्या कुछ हो रहा है इगलास में?
जी सर बिल्कुल, यहाँ पर आपको बता दूं 2017 में राजवीर दिलेर जो थे वो भारी मतों से जीते थे, एक लाख अट्ठाईस हजार वोट उन्हें मिले थे। लेकिन अब सबसे बड़ी तस्वीर ये नजर आ रही है कि वहां से बसपा बीजेपी को कड़ी टक्कर दे रही है,
यानी बहुजन समाज पार्टी आगे चल रही है, छह हजार सात सौ तिहत्तर वोट उनको मिल गए हैं। अभय कुमार हैं बीएसपी से जो इस वक्त आगे चल रहे हैं। दूसरे नंबर की अगर बात की जाए तो यहां पर कोई त्रिकोणीय मुकाबला नहीं है, सिर्फ टक्कर है तो बीजेपी और बीएसपी से है। यही कुछ है विशाखा?
जी बिल्कुल यही है, और बसपा भी अब चुनावी मैदान में यहाँ नजर आ रही है और इगलास सीट पर जो टक्कर मानी जा रही थी बसपा और बीजेपी के बीच मानी जा रही थी, और यहाँ ये साफ दिख रहा है, तस्वीर साफ हो गई है कि वहां से बसपा जीतती हुई नजर आ रही है। और उपचुनाव में बसपा की भी, मतलब बसपा को भी टिकट मिला था और वो जीत रही है।
जी वो जीत रही है यहां पर, अभी तो बाद में पता चलेगा कौन जीत रहा है कौन हार रहा है। रामपुर की बात कर लेते हैं। रामपुर क्यों, आपको पता है क्यों? आजम खान, आजम खान की वजह से रामपुर को जाना जाता है। मोनिका बताएगी रामपुर में क्या चल रहा है। मोनिका,
नवीन जी, मैं आपको बता दूं कि रामपुर सीट पे आजम खान का सिक्का चलता है, तो अब की बात तंजीन फातिमा मैदान में है और वो मैं आपको बता दूं 6300 कुछ वोट से आगे चल रही हैं इस वक्त, और उनके सामने है बीजेपी के भारत भूषण गुप्ता, वो अभी पीछे चल रहे हैं उनसे। तो जाहिर सी बात,
यानी टक्कर कोई नहीं है, टक्कर आसपास है कि टक्कर जबरदस्त है।
लेकिन लगता तो ऐसे ही है कि आजम खान जिस तरह से विवादों में घिरे रहे हैं उसके हिसाब से लगता था कि उनकी सीट जो है खतरे में है, लेकिन अभी तक के जो रुझान है उनमें यही लग रहा है कि आजम खान की पत्नी जो है वहां से जीतती नजर आ रही है। बिल्कुल।
वाकई तंजीम फातिमा जीतते नजर आ रही है, लीड बना रही है। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं कि आखिरकार किस तरीके से उलटफेर होगा। अभी सार्थक उलटफेर होने के कुछ आशंकाएं नजर आ रही हैं कि नहीं आ रही?
अभी उलटफेर की तो लगता है कि होने वाले हैं, क्योंकि अभी ज़्यादा इतना रुझान सामने नहीं आया। अभी सात सीटों, अभी सात ही वो हो पाए हैं अभी।
सात राउंड हुए हैं अभी।
जी, अभी सात राउंड हुए हैं, अभी आगे भी होने वाले हैं, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा अभी वोटर वहाँ पर हैं, क्योंकि दो लाख बासठ हज़ार वहाँ पर अब की बार वोटिंग हुई थी और अभी धीरे धीरे चल रही है। अभी तो सत्रह हज़ार वोट हैं, अभी उलटफेर होना वाला होना है अभी आगे।
होना है अभी आगे।
हाँ जी बिल्कुल होगा।
इंद्रसेन की बात लगातार लोग कर रहे थे, उनका क्या हुआ?
इंद्रसेन तीसरे नंबर पर आ गए। वैसे लगता है कि साइकिल अभी थोड़ी आगे तेजी में चल रही।
यानी जो संघर्ष उनका चलता आ रहा था वो इस बार भी खत्म नहीं होगा, आगे भी चलता ही रहेगा।
हाँ वो चलता ही रहेगा, क्योंकि अभी भी आ, पहले राउंड में जैसे उनकी खुशी आ गई होगी, एकदम लड्डू बांटने की खुशी चल रही होगी, पर अब वो तीसरे नंबर पर है तो शायद थोड़ी सी अभी
कीरत सिंह का क्या होगा? कीरत सिंह को बाहरी कैंडिडेट बताया जा रहा था, इस वक्त वो टक्कर दे रहे हैं, यानी कि कीरत सिंह ने सबका मुंह बंद कर दिया कि नहीं किया?
मुंह तो बंद नहीं किया होगा, क्योंकि अगर जो देखा जाए तो पहले नंबर पर अगर जो होते फिर ये आप बिल्कुल सही कह सकते थे कि हाँ उन्होंने सबका मुंह बंद कर दिया, पर फिर भी लगता है कि अभी थोड़ा सा टक्कर आगे होने वाली है, तो उस टक्कर से पता लगेगा कि क्या कुछ होना है।
जी हाँ, क्या कुछ होना है ये टक्कर से पता चलेगा। इगलास की हमने बात की है कि वहां पर बहुजन समाज पार्टी के अभय कुमार जो है बढ़त बनाए हुए हैं और जबरदस्त फाइट वहां पर चल रही है। अगर रामपुर की बात करें तो तंजीम फातिमा और अगर गंगोह की बात करें तो नोमान मसूद। तो इन तीन सीटों के रिजल्ट हमने दिखाए, आपको कैसे लगे? लगातार पल पल की अपडेट हेडलाइंस इंडिया पर मेरे साथ आप देखते रहिएगा। इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए क्योंकि लगातार आपको पल पल की अपडेट देंगे। साथ ही पेज को लाइक कीजिए। नमस्कार।